नमश्कार दोस्तों सबसे पहले तो जिन्हों ने हमारा चैनल हंगरी स्पिरिट्स अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो उनसे गुजारिश है कि वीडियो के नीचे दिया गया लाल बटन दबाकर हमारा चैनल सबस्क्राइब कर दिजिए दोस्तों जैसे जैसे बिग बॉस 11 नजदीक आता जा रहा है तैसे तैसे बिग बॉस के पुराने कंटेस्टेंस की नई नई खबरें सामने आती जा रही है अभी जो खबर ही है वो है बिग बॉस सीजन 9 की कंटेस्टेंस मंदाना करीमी की शादी की मंधाना करीमी की शादी को अभी छे महिने भी नहीं हुए थे कि उनकी शादी तूटने की कगार पर पहुँच गई है यहां दोस्तों मंधाना ने कुछ महीने पहले ही बिजनिसमेन गौरब गुपता से शादी की थी अचानक से मंदाना ने अपनी शादी की खबर से हर किसी को चौंका दिया था लेकिन छे महीने बाद ही दोनों के रिष्टों के बीच आई खटास ने घरेलू हिंसा का रूप ले लिया है और मंदाना ने अपने पती के किलाब घरेलू हिंसा का केस दर्ज कराया है और अब ये मामला कोट में पहुँच गया है इरानी मूल की एक्टरस मंदाना करीमी ने इसी साल 25 जनवरी को गौरब गुपता के साथ साथ फिरे लिये थे दोनों ने पहले चुप चाप गुप चुप तरीके से कोट में जाकर शादी की उसके बाद धूम धाम से परिवार और दोस्तों की मौजूदगी में साथ फिरे लिये लेकिन हाली में मंदाना ने अपने पती गौरब पर उन्हें धर्म पर वरतन के लिए मजबूर करने और फिल्मों से नाता तोड़ने के लिए मजबूर करने का आरोप लगाया है इतना ही नहीं मंदाना के वकील ने कोट में गौरब से दस लाक रुपे की माग की है साथी गौरब की वज़े से उनके फिल्मी करियर को जो नुक्सान हुआ है उसकी भरपाई के लिए भी दो करोड मागे है अब गौरब ये रकम मंदाना को देने के लिए तैयार होते है के नहीं होते फिल्हाल ये सब कह पाना थोड़ा मुश्किल है मंदाना के वकील ने हाल ही में एक इंगलिश न्यूस पेपर को दी गई जानकारी में ये बात बताई के मंदाना पर उनके पती गौरब और उनकी फैमली उन्हें हिंदू धर में कनवर्ट होने का अरोप लगा रहे थे मंदाना ने केवल गौरब पर ही नहीं गौरब की मा और अपने सास पर भी घरेलू हिंसा का अरोप लगाया है इरान के तहरान की मंदाना बिग बास सीजन नाइन समेट राए भाग जानी भाग क्या कूल है हम और कमेडी नाइट्स लाइब जैसे शोज में दिखाई दे चुकी है बहरहाल मंदाना के इन आरोपों पर गौरब और उनके परिवार ने कोई सफाई ने दी है लेकिन ये जरूर पता चला है उन्होंने मंदाना करीमी को घर से निकाल दिया है और मंदाना ने कहा है कि मैंने रिस्टे को संभालने की बहुत कोशिश की है लेकिन उन्होंने मुझे घर में एंटर नहीं होने दिया है अब ये बात आगे कहां तक पहुंचती है दोस्तों ये हम आपको बताते रहेंगे धन्यवाद की वाचिंग हंगरी स्पिरिट्स चैनल